केंद्र सरकार द्वारा basmati chawal से मिनिमम एक्सपोर्ट price MEP सीमा हटाने के बाद इसके निर्यात में बढ़ोतरी की उम्मीद बढ़ गई है। कहा जा रहा है कि MEP हटाने से खासकर यूरोप और अमेरिका में भारतीय बासमती की डिमांड बढ़ जाएगी। इससे भारतीय कारोबारियों को काफी मुनाफा होगा। साथ ही भारतीय basmati chawal की हिस्सेदारी भी ग्लोबल मार्केट में बढ़ेगी। वहीं इस खबर से चावल निर्यातक भी काफी खुश हैं। दरअसल केंद्र सरकार ने पिछले साल basmati chawal पर 950 डॉलर प्रति टन का मिनिमम एक्सपोर्ट price तय किया गया था, यानी इससे कम रेट पर विदेशों में basmati chawal का निर्यात नहीं किया जा सकता। ऐसे में कीमत ज्यादा होने के चलते भारतीय basmati chawal की विदेशों में मांग कम हो गई। इससे बासमती किसानों के साथ साथ व्यापारियों को भी आर्थिक नुकसान हो रहा था। लेकिन निर्यातकों की मांग पर बीते 13 सितंबर को केंद्र सरकार ने बासमती से मिनिमम एक्सपोर्ट price की सीमा हटा दी। न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक केआरबीएल लिमिटेड में थोक निर्यात के प्रमुख अक्षय गुप्ता ने कहा है कि बासमती से MEP हटाने से ग्लोबल मार्केट में इस सुगंधित चावल के बीच कंपटीशन बढ़ेगा। इससे कीमतों में बढ़ोतरी होगी, साथ ही इसके निर्यात में बढ़ोतरी होगी। ऐसे भी विश्व में भारत और पाकिस्तान ही ऐसे देश हैं जो प्रीमियम ग्रेड basmati chawal का उत्पादन करते हैं। लेकिन भारत सरकार द्वारा बासमती पर MEP लगाने से पाकिस्तान की ग्लोबल मार्केट में हिस्सेदारी बढ़ गई। दिल्ली के निर्यातकों का कहना है कि हालांकि MEP को हटाने के साथ भारत ने विश्व चावल मार्केट में अपनी जगह फिर से मजबूत कर ली है। अब हमारी चावल की मांग फिर से पूरे विश्व में होगी। उन्होंने कहा कि इस फाइनेंशियल ईयर के पहले चार महीनों में अप्रैल से जुलाई के दौरान भारत का basmati chawal निर्यात MEP के बावजूद एक साल पहले की तुलना में 20 प्रतिशत बढ़कर 19 लाख टन हो गया है। देश ने पिछले फाइनेंशियल ईयर में रिकॉर्ड बावन लाख टन चावल का निर्यात किया, क्योंकि कनाडा, इराक, ओमान, सऊदी अरब और यूनाइटेड किंगडम में इसकी मांग बढ़ गई। इससे ईरान में कम खरीद के प्रभाव की भरपाई हो गई। भारत विश्व का सबसे बड़ा basmati chawal का उत्पादक है, लेकिन देश में इसकी खपत बहुत कम है। ऐसे में सरकार सामान्य ग्रेड के चावल की तरह इसका भंडारण नहीं करती है, साथ ही वह इस किस्म को खरीदती भी नहीं है। जानकारों का कहना है कि अनुकूल मानसून के कारण इस साल देश में basmati chawal उत्पादन 10 से 12 प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद है, जिससे निर्यात बढ़ाने में मदद मिलेगी। Bureau report, Market Times TV.